कोरिया से यतिहास जो राम का पढ़ा और राम के काल के बुद्ध्य मंदिरों में राम को जो देखा यह मुझे स्वभाग्य मिला वहां से सिधा भूमि पूजन में आ रहा हूं वह एक जो प्लब्दी वहां से हुई है और मैंने देखा आधर्णिय योगी जी ने भी पिछले वर्ष वहां से कोरिया की जो रानी है उनको बुलाया था कि अयोध्या के साथ कोरिया का समद्धा तो भागिशाली विक्ति हूं और उसके पहले शिकागो गया दुनिया के लोगों से मिला राम की बात कहीं दुनिया में कोबंडिया कित को इस बार देखने के लिए काफ़ी कुछ थे शीलमbnर कि responds करें मेरा यह कहने का मेरा भाव नहीं है इसलिए हम यह मैसूस करते हैं जीवन के 58 वर्ष मैंने रामिला के विस्तार के लिए तो इससार नमी करन होगा जो मैं जाके देख किया है उन अनुभवों को भी इस रामिला की प्रसंगों में डाले इस बार माने शेम साब को मक्षेमंत्रिया उट्रप्रदेश यूग्या जि है इस बार मुख्या आगरशन होगा जिसको पर इस बार मुख्या आगरशन होगा जिसको करते तो हर वर्स है पर इस बहुत आकर से तरीके से किया जाएगा आप जानते हैं कि हर साल जो हम अलक्साइब लगाते पुलिस प्रसाशन की बहुत मिलती है बहुत अच्छा कारिकरम करती है अब की ब fabrication करते में परदेश सरकार की काफी मंत municipalities की सभी सम्माष को सभी शुमानित जोदिल बाटे जी आज ये सिरी धार्मिक रामलीला का भूमी पूजन कारेकरम संपान हुआ है और आप इसमें अतिती बतोर सामील हुए है क्या संदेश देना चाहिए देखिए जब से ग्रटोड़ा की स्थापना हुई है तब से ही सुशील जी महराजी के नित्रत में भाव रामलीला है मैं समझता हूँ कि यह हमारे उत्तर भारत की सबसे बड़ी रामलीला यहां आज़ित होती है और इसके लिए पूरी टीम बढ़ाई की पात रहे हैं इसमें खर्चावी बहुत होता है मैं सबी लोगों को इस सुब अबसर पर अपनी हार्दिक शुब कामना प्र ग्राउंड में जो रामलीला होती है इसके सभी संस्तापक, संग्रक्षक, अध्यक्ष और महराज जी की किरपा से यह बहुत मेहनत और लगन से लगे हुए हैं और इसको हर साल एक नया रूप देकर रामलीला करने का प्रियास करते हैं और जो हमारे लोगों को सिरी राम जी का संदेश जाना चाहिए एक मनोरंजन के रूप में नहीं है एक प्रितिष्टिक सब्द के रूप में रामलीला होती है और ग्रेटर नोड़ा में इससे बहतर क्या उत्तर भारत में भी इससे बहतर नहीं होती है मैं तो यही सुबकामना देने चाहूंगा जितने भी अवत संदर हो रही है उससे हर साल आगे संदर होती है और सबी के लिए जो यहां पर हैं उनके लिए सुबकामना है और पूरी टीम के लिए सुबकामना है